मैंने एक भी जगह पे पायल को गाली दिया एक भी जगह पे मैंने पायल को गाली दिया गया तो बताओ में वेगो चाट में मैंने कोई गंदा MCBC अभी तो अभी तो इता sensitive topic हो गया ना कि मैं पूरा full form भी नहीं बोल सकता कि मैंने एक भी जगे पर पैल को गाली दिया कुछ गंदा बोला पैल को मैंने कोई गाली दी कुछ गोला मैंने गाली कुछ भी तो फिर मैंने कहां से डिस्रिस्पेक किया बतवा अगर वोही अगर एक लड़की लड़के को लेके बोले यह डिजर्व नहीं करता तो अगर वोही for example कोई और लड़की मेरे लिए बोलेंगे तुम इताब अढ़कोगे नहीं यहाँ पर कौन सा सीना आता है और बात जब हम दोने के वीच की थी मैंने उसको बोला उसने मेरे को बोला मैंने उसके बाद पर कोई रियाक किया है नहीं मेंटर्स मेंटर ना I guess मेंटर मेंटर्स लोग बीच में आते है उनका क्या संबंद बनता है और आय तो आये वो टॉपिक में लेके अगर बोलते है कि हाँ यह टॉपिक है उससे उसपेश टिक करके बोलता हूँ तो समझ आता अगर होता ऐसा और उन्होंने वो टॉपिक को डाइवर्ट करके ऐसा दिखा दिया जिदे से मेंने कोई वूमेन का डिस्रिस्पेक किया जबकि मैं यह बोल रहा था कि इंडिया में हे ठरकी लोग यह तो है भाई तो जो टैलेंट है वो टैलेंट दिखके नहीं आता तो इसमें ने क्या गलत बोला पहले तो यह 10,000 का सूपर चैट हड़ जा भाई तरसे यह ने क्या गलत बोला था तुम होकी ने गाइश ठरकी तुम बता दो प्रूव कर दो बे चैट में बता ओ तुम लोग होकी ने क्या सीन है मैं अगर सच बात बोलू तो लोगों को जमती नहीं अगर जूड बात बोलू तो लोग बोलते तु नहीं हो नहीं है क्या देख देखो चैट देखो मेरा भाई यह ना यह ना sensitive topic है वह बोलने का भी निया वह ना बाइर एक controversy नहीं हो जाएगा यह जाएगा और अगर और तुमने बोला कि जनता का प्यार है जनता जिसको चाहिए दे जिसको चीए प्यार दे तो मैं जनता को थोड़ी क्या कुछ ऐसा बोल रहा कि मैं सामने वाले को कि अनटिनयल रखना ना तुम तुमारा रको लोका तों करो ये क्या अपने mom को अपने van को मेरे घर पर जया मानी है ना कि मेरे घर प्page करेंद लिए ऊल्टा मेरे घरहए मेरे डाड सुबे से रात तक बाहर रहता है मेरी mom है अड़े है उसक्रें市 Absolutely Building मेल के साथ में रहता हूँ मेरे को पता है कैसे रिस्पेक्ट देने का रहता है मैंने अज़ तक कोई on stream किसी का कोई लड़की के बार में मैंने कभी नहीं बोला है कभी बोला है मैंने गाइस हाँ